देखिए क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है? A survey was conducted among 300 student, it was found that 125 student like to play cricket, 145 student like to play football and 90 student like to play tennis. 32 student like to play exactly two game out of the three games. Okay, question बड़ा प्यारा है, समझने वाला है। A survey was conducted among 300 student, 300 student के अंदर की बात की जा रही है। A survey was conducted among 300 student, it was found that 125 student like play cricket, 125 play cricket, 145, uh, student like play football and 90 student like play tennis. 32 student like to play exactly two game. 32 student play like to two game मतलब एग्जैक्टली टू गेम की बात की जा रही है। थोड़ा इसको वेन डायग्राम से समझें, फिर इन दोनों क्वेश्चंस को भी हम समझेंगे। एक में पूछा है how many student like to play all the three game, और एक में बोला how many student like to play exactly only one game. अब इसको थोड़ा सा समझें आप, तो देखिएगा जरा समझना। ये जो सेक्शन होता है, इस सेक्शन को हम बोलते हैं, ये पूरा सेक्शन, जैसे ये मान लीजिए ए है, ये बी है और ये सी है, तो ये पूरा सेक्शन ए एंड बी है, पर इसमें थ्री भी इंक्लूड होता है। तो अब इसमें इन्होंने एक वर्ड किया एग्जैक्टली टू। एग्जैक्टली टू का मतलब इस सेक्शन की बात की जा रही है, इस सेक्शन की बात की जा रही है और इस सेक्शन की, यानी इन तीनों को मिला के इसकी बात नहीं की जा रही है। पर जब हमें दिया जाता, हम जो फॉर्मूला यूज करते हैं उसमें ये ती-, ये भी पूरा आता है, ये भी पूरा आता है, ये भी। तो एग्जैक्टली टू का मतलब जब हम मान लीजिए कि मैं ऐसा लिखूं N A union B plus N B union C plus N C union C intersection, sorry intersection लिखना था, कि मैं लिखूं N A intersection B plus N B intersection C plus N C intersection A, right, A B और सी। तो ये पूरा पूरा आएगा, ये भी पूरा पूरा आएगा और ये भी पूरा पूरा आएगा, पर इसको नहीं लेना है, तो हर बार ये आएगा। तो ये minus of three times of N A intersection B intersection C मिला, ये दिया है 32। और अगर मैं अभी थोड़ी देर के लिए इस पूरे सेक्शन को एक्स मान लूं तो मेरे पास एक रिजल्ट है A intersection B, B intersection C, C intersection A का 32 प्लस थ्री एक्स, ऐसा लिख के छोड़ दीजिए। ये इस क्वेश्चन की सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी, क्योंकि जब हम ए यू इंटरसेक्शन बी लिखते हैं तो इसका मतलब ये पूरा होता है, बी इंटरसेक्शन सी लिखते हो तो ये पूरा होता है, ए इंटरसेक्शन सी लिखते हो तो, पर ये नहीं लेना है, एग्जैक्टली टू बोला है तो एग्जैक्टली टू मतलब ये ऊपर वाला, ये एग्जैक्टली टू है, ये एग्जैक्टली टू है, ये एग्जैक्टली टू है। अब जब हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं N A union B union C, जो कि 300 दिया, तो ये होता है N A plus N B plus N C minus N A intersection B N B intersection C plus N C intersection A plus इंटरसेक्शन वाला तो इसको एक्स माना आपने। अब सुनिए, ये दिया है 300, ये दिया है 125, 145, 1 सॉरी 90 माइनस ऑफ ये सब मिला के दिया है 32 प्लस थ्री एक्स और ये प्लस का एक्स। अब आपको इसको सॉल्व करना है तो आपको ऑल थ्री वाला आंसर निकल के आएगा। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए ये 145 है, 150, 270, 360, तो एक तरह से 300 वहां गया, इसको उधर ले आओ, तो ये ऐसा लिख सकते हो आप, थर्ट माइनस का 32 भी वही रहने देना, minus three x plus x यानी टू एक्स, तो two x equal to three sixty minus ये वाला ये 300 और माइनस थर्टी टू, तो एक तरह से two x equal to sixty minus thirty two यानी ट्वेंटी एट, तो एक्स हो गया 14, यानी 14 लोग जो हैं वो तीनों गेम वाले हैं। ये इस क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट था और ये चीज कई लोगों को क्लिक नहीं करेगी, इस पे आपको ध्यान देना है। अब बात आती है कि अगला क्वेश्चन बोला how many student like play exactly only one game. Only exactly one game बोला तो देखो ये सारा सेक्शन मिलके ये 32 है और ये 14 है, तो 32 प्लस 14 जो है वो दो या तीन गेम खेलते हैं, तीन वाले 14 हैं और 32 वाले दो हैं, तो ये हो गया बेटा 46, वो हाँ 46। इतने लोग जो हैं 46 लो लोग हैं, वो हमें ये पता चल गया कि आप तीन या दो गेम खेलते हैं और टोटल कितने हैं 300, तो 300 में से आप 32 प्लस 14, 32 प्लस 14, तो 300 में से आप ये माइनस कर दीजिए 46, तो 254 लोग ऐसे होंगे जो एग्जैक्टली वन गेम खेल रहे होंगे, राइट। नोट कर लीजिए।